थोड़े बहुत ही लापरवाही नहीं करते, आज तो मेरे इसके पापा ज़िंदा होते। उन्होंने सरकार ने ध्यान नहीं लगाया, जब भी तो पुलिस वाले ने थोड़ी लापरवाही करी।
हाँ, गहलोत जी ने भी यही बोला था कि इस केस को फास्ट ट्रैक में ले जाकर इन अपराधियों को जल्द से जल्द फांसी दिलाने की हम कोशिश करेंगे। बट जैसा कि आप देख रहे हैं, तीन महीने क्या डेढ़ साल होने आ गया उस बात को, अभी तक कुछ नहीं हुआ इस केस के अंदर।
पिछले बरस की बात है, Udaipur खबरों में आता है। खबरों में इसलिए आता है क्योंकि एक वीडियो शो, एक वीडियो Social Media पर पूरी तरीके से तैरता है। इस वीडियो में देखा जाता है कि कुछ जानवर, हालांकि जानवर कहा जाए तो ये बहुत छोटा शब्द होगा, कुछ हैवान धोखे से एक व्यक्ति का गला रेतते हैं, तलवारों को लहराते हैं और उसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi को भी जान से मारने की धमकी देते हैं। मर्डर को जस्टिफाई करने के लिए भारतीय जनता पार्टी के एक नेत्री नुपुर शर्मा के स्टेटमेंट की आड़ ली जाती है, जो कि एक मीडिया डिबेट के अंदर दिया गया था। सिर्फ एक डिबेट के स्टेटमेंट की वजह से कुछ कट्टरपंथी आतंकवादियों द्वारा दो मासूम जानें जो कि रिकॉर्डेड हैं, और अगर बात की जाए तो कई ऐसी घटनाएं भी हैं जो रिकॉर्ड ही नहीं हुई, प्राण लिए जाते हैं। इलाकों में कोहराम मचा दिया जाता है, दंगे किए जाते हैं। उसके बाद जो होता है उसकी कहानी आप सबको पता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi जब राजस्थान में चुनावी सभा को संबोधित कर रहे थे तो उन्होंने भी इस घटना का जिक्र किया। Congress ने पलटवार करते हुए कहा कि प्रधानमंत्री चुनाव में तुष्टीकरण की राजनीति करना चाहते हैं, सिर्फ इसीलिए Kainhaiyalal को याद कर रहे हैं। मैं Udaipur में हूं, Kanhaiyalal जी की फैमिली से बात करने के लिए आया हूं। उनका इस पर क्या विचार है ये उनसे हम जानेंगे। भाई साहब, क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम यश है, मैं मतलब Kanhaiyalal जी का बड़ा लड़का हूँ।
अच्छा, अब आपके बारे में आपने प्रण लिया था शायद कुछ, उसकी जानकारी हमें बताइए।
हाँ हाँ, मतलब जब ये इंसिडेंट हुआ था तो उसी उसी टाइम मैंने एक प्रण भी लिया था कि जब तक मतलब इन लोगों को फांसी की सज़ा नहीं होगी तब तक मैं जूते चप्पल नहीं पहनूंगा और बाल नहीं कटवाऊंगा।
ये घटना के बारे में आप बार बार जिक्र कर चुके होंगे, मुझे मालूम है, और दुखद भी होता है बार बार बात करना, लेकिन हुआ क्या था ये बताइए।
मतलब ऐसा है कि उस समय कुछ ऐसा चल रहा था कि पापा के फ़ोन से कोई पोस्ट हो गई थी, आ, मतलब जो आ, मतलब पापा के हाथ से हुई या किसी के हाथ से उस समय अभी तक मतलब किसी को नहीं पता। और शाम को जिस दिन ये पोस्ट हुई थी उसी दिन आ, पापा की दुकान पर जो सामने अपने ने, नेबर था नाजिम अहमद करके, वो आया था और मतलब बोल रहा था Kanhaiyalal जी तुम्हारे मतलब मोबाइल से कोई पोस्ट हो गई है मतलब हमारे ऐसे धर्म के खिलाफ। तो पापा ने उसको फ़ोन दिया और कहा कि अगर कुछ हो गया तो तू हटा दे। तो उसने फ़ोन लिया और उसने ही हटा दिया था। और फिर अगले ही दिन मतलब सुबह पापा को मतलब थाने से फ़ोन आया कि आपको यहाँ पे बुलाया, आपको आना, आपके खिलाफ एफआईआर दर्ज हुई है।
ठीक है, उसके बाद?
उसके बाद मतलब पापा को वही थाने में बिठा दिया गया था और थो, मतलब थोड़े दिन आ, फिर उनको मतलब वहाँ पे उनको जैसी मतलब वहाँ पे कोर्ट में भेजा गया था उसके बाद सुबह। तो वहाँ से हमने पापा की मतलब वो का, क्या कहते बेल करवाई और वो उस उस टाइम वहाँ से बोला गया था कि आप थोड़े दिन मतलब आ, बच के रहना मतलब कहीं हो तो हो सके तो बाहर चले जाना।
ये किसने कहा था?
ये मतलब उस समय जो वहाँ पे मिलने वाले थे अपने वकील वगैरह और पुलिस वगैरह उन लोगों ने।
अच्छा, पुलिस के अफसरों ने ये बात कही थी?
हाँ मतलब अफसर नहीं ऐसे कांस्टेबल वगैरह थे उन्होंने।
हाँ, मतलब उन्होंने ये बात कही थी कि आप बाहर चले जाना।
हाँ तो पापा ने थोड़े दिन इस इसी वजह से अपनी मतलब दुकान बंद भी रखी थी और तीन से चार दिन दुकान बंद रखने के बाद फिर पापा ने कहा कि मतलब ऐसा तो कैसे चलेगा और फिर थोड़े टाइम बाद उन्होंने दुकान खोल दी।
अच्छा।
दुकान मतलब खोलते ही आ, पापा को आ, ऐसा लगा कि कोई अपन मतलब हम पे नज़र रख रहा है या फिर लोग घूम घूमने की एक्टिंग कर रहे हैं और दुकान की तरफ देखते हैं बार बार तो इसको देखते हुए मतलब पापा ने एक एफ उनके खिलाफ एक रिपोर्ट भी दर्ज कराई थी और मतलब उसमें सुरक्षा के लिए कहा था कि मतलब नाजिम और उसके उस, उसके कुछ दोस्त वगैरह मतलब मेरे मुझ पर नज़र रख रहे हैं ये इसके बाद और उस समय सिक्योरिटी मांगी थी।
तो नाजिम भी, भी सेम ही काम करता है क्या?
हाँ और उसका मतलब लेडीज़ टेलरिंग की शॉप थी पापा की दुकान के सामने।
अच्छा, और फिर क्या हुआ?
मतलब उसके
सिक्योरिटी के लिए क्या हुआ? सिक्योरिटी दी उनको या नहीं दी, क्या हुआ?
आ, मतलब उसके बाद है ना मुझे पापा ने बोला कि ये देख ऐसा ऐसा मतलब कुछ है तो तू एक काम कर अपनी दुकान में आ, कैमरा लगवा दे।
हाँ, ठीक है।
ठीक है तो मैंने एट ए टाइम क्या करके ना वहाँ पे एक अपनी दुकान में कैमरा फिक्स करवा दिया था।
हाँ,
ठीक है तो उसमें ना हाँ धमकी देने के लिए एक लेडीज़ और जो रियाज है ना वो वो उस समय उस वीडियो में अवेलेबल था दो एक लेडीज़ भी आई थी और वो ऐसे मतलब धमकियाँ दे रहे थे कि हम तुमको नहीं छोड़ेंगे तुम हाँ लेडीज़ और, और रियाज दोनों था वो भी धमकी दे रहे थे।
लेडीज धमकी दे रही थी।
तो उस समय क्या उस समय तक है ना हाँ मतलब उसके ना, नाजिम और पापा के बीच में एक था मतलब थाने से समझौता करवा दिया गया था उस समय तक कि मतलब
ठीक है। लेकिन समझौता क्यों करवाया था उसको? क्या प्रॉब्लम थी नाजिम को?
मतलब क्योंकि पापा रिपोर्ट करवाने गए थे उसके खिलाफ कि वो वो सब करवा रहा है तो वही करवा रहा है तो वो थाने वालों ने उन दोनों पक्षों को बुलाकर वापस उस समय समझौता करवा दिया।
हाँ, ठीक है।
और समझौता करवाने के बाद जैसे ही पापा ने सोचा कि अब अब तो क्या ही होगा समझौता होने के बाद तो फिर भी मतलब ये जैसे ही पापा शॉप पे आए तो उनको फिर से मतलब ऐसा धमकी लेडीज़ और वो आए थे दुकान पे तो पापा ने उसके बाद फिर आ, मतलब इन्फॉर्म करवाया और सिक्योरिटी के लिए कहा, पर उस उस समय मतलब उनको सिक्योरिटी नहीं दी गई थी।
अच्छा, नरेंद्र Modi जी ने जब आपके पिता जी का हत्या का जिक्र किया तो आप लोग उसको किस तरीके से देखते हैं? क्योंकि Congress कहती है कि ये चुनावी पॉलिटिक्स के लिए है और भाजपा कहती है कि कानून व्यवस्था कितनी ख़राब है कि एक चलती दुकान में कोई व्यक्ति आता है और गला रेत के चला जाता है।
ऐसा है कि मतलब इस इस मुद्दे पे हर पार्टी की तरफ से कुछ ना कुछ बोला जा रहा है, जैसे बीजेपी, Congress, आम आदमी पार्टी, सब मतलब कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ बोल ही रहे हैं। तो मतलब ऐसा है कि इस मुद्दे को इनको ऐसा मतलब एक तरीके से राजनीतिक रूप से न लेकर इसको मतलब उन लोगों को सज़ा दिलाने पर ज़्यादा कंसंट्रेट करना चाहिए।
आपको लग रहा है कि इस सरकार के अंदर इस केस की रफ्तार ठीक चल रही है?
हाँ, मतलब के, केस की रफ्तार तो क्या, देखो एक डेढ़ साल होने आया है, अभी तक कुछ हुआ नहीं है। हमें तो ये बोला गया था सभी पार्टी की तरफ से, मैं किसी एक का नाम नहीं ले रहा, जो
यहाँ सरकार में तो अभी गहलोत जी है ना, तो उनके हाथ में सारा प्रशासन है।
हाँ, तो उस समय हाँ गहलोत जी ने भी यही बोला था कि इस केस को फास्ट ट्रैक में ले जाकर इन अपराधियों को जल्द से जल्द फांसी दिलाने की हम कोशिश करेंगे। बट जैसा कि आप देख रहे हैं, तीन महीने क्या डेढ़ साल होने आ गया उस बात को, अभी तक कुछ नहीं हुआ इस केस के अंदर।
कुछ भी नहीं हुआ अभी तक, कोई अपडेट नहीं।
हाँ, हम देखो हमें तो कोई अपडेट मिल ही नहीं रही है, क्लियर बात ही है।
क्यों आप लोगों से बात नहीं कर रही है पुलिस प्रशासन की, क्या हो रहा है कि इसके अंदर कोर्ट में सुनवाई वगैरह कुछ नहीं हो रही है क्या?
मतलब एनआईए का ऐसा कहना है कि वो कोई भी चीज़ ऐसे बाहर लीक नहीं करते, वो सब गुप्त रखते, वो यहाँ तक कि कौन वकील है कौन क्या है वो भी नहीं बताते वो लोग।
अच्छा, एक अपराधी अभी जो है वो उसको बेल मिली है या उसको अपराध मुक्त कर दिया है, क्या कहानी है इसकी?
मतलब ऐसा है कि कुछ एक बाबला नाम का आदमी है जो उस समय मतलब पकड़ा गया था अपने केस के अंदर, और शायद उसके पास से कुछ हथियार वथियार बरामद हुए थे। तो हत, अभी हथियार होने की वजह से मतलब हथियार का केस लगने की वजह से उसको अभी इस टाइम बेल दे दी गई है।
अच्छा, आपको लगता है कि सभी आरोपी पकड़े गए हैं या कुछ आरोपी ऐसे हैं जिनको अभी तक नहीं पकड़ा गया है?
देखिए, इस केस में नौ आरोपी बनाए थे, ठीक है, और दो पाकिस्तान से थे, मतलब टोटल ग्यारह आरोपी जो उनको ऑर्डर वगैरह देते थे, तो नौ तो पकड़े गए, जिनमें से एक को बेल मिल गई, और अभी आठ आरोपी मतलब एनआईए के पास ही है, जेल में ही है, ठीक है। तो मे बी कि ये चेन और बढ़ी हो और भी लोग इससे जुड़े हो, ये अपन कुछ कह नहीं सकते।
अच्छा, जिसकी वजह से ये विवाद पूरा खड़ा हुआ, आपके सामने जो टेलर थे उनका क्या स्टेटस है अभी?
उनका मतलब ये है कि मैंने तो ये देख मैंने उनको देखा तो नहीं, बट मैंने यही सुना है कि मतलब उनको कुछ सबूत नहीं मिलने की वजह से उनको फ्री कर दिया गया था एनआईए की तरफ से भी।
अच्छा, अब क्योंकि काफ़ी बात इस चर्चा इस चीज़ की हो गई है, आप मुझे बताइए कि राजस्थान की कानून व्यवस्था कैसी है?
मतलब अपन जैसे देख ही रहे कि उस समय मतलब सिक्योरिटी नहीं मिली थी जो उस टाइम पे मिलनी चाहिए थी, तो मतलब ऐसा होता ही नहीं। बट ये है कि ये इंसिडेंट मिलने के बाद उस समय से मतलब हमारी सिक्योरिटी अभी तक चली ही आ रही है।
वो पहले नहीं मिली थी, लेकिन आसपास के इलाके में क्या है, जैसे आप तो अब सरकारी नौकरी में आ गए हैं, राजस्थान को लिए कहा जाता है मतलब कि वुमेंस के लिए सेफ़ नहीं है, आपके दोस्त यार भी बताते होंगे, तो यहाँ लॉ एंड ऑर्डर की क्या सिचुएशन?
ऐसा है कि मतलब हाँ है, बहुत सी प्रॉब्लम्स तो है ही कि मतलब आए दिन अपन देख रहे हैं कि कुछ ना कुछ यहाँ पे होता ही है, ठीक है। तो आ, मतलब इसमें है कि कानून व्यवस्था को थोड़ा और सुधार लाने की ज़रूरत है।
मैम क्या नाम हुआ आपका?
जशोदा।
आपसे उन्होंने कुछ डिस्कस किया था कि ऐसा हो रहा है, थ्रेट आ रही है?
मेरे को तो कुछ बताते ही नहीं थे। कोई घर की दुकान की कोई भी टेंशन होती तो मेरे को कोई घर पे बात ही नहीं करते थे।
अच्छा।
फालतू के घर के मतलब घर पे बताएंगे तो घर के लोग टेंशन करेंगे यूँ करके कुछ नहीं बताते थे।
अच्छा, तो आपको कैसे पता चला इस घटना के बारे में?
हाँ। मेरे को तो ये बच्चे बता रहे जो पता पड़ा पापा के साथ ऐसा हो गया, कोई धमकी दे रहे हैं, वो थोड़ा थोड़ा इससे सुना थोड़ा यूँ कि पापा को कोई लेडीज़ और जेंट्स कोई धमकी दे रहे मारने के लिए यूँ कह रहे थे।
कि, उन्होंने आपको कुछ नहीं बताया, लेकिन क्यों उनको धमकी दे रहे थे ये सब आपको पता चला कुछ?
क्या पता कह रहे कोई पोस्ट हो गया कि क्या पता आठ साल का बच्चा वो मोबाइल खेलता हो उसने करा कि क्या पता उस नादिम ने करा कि वो वो उनको पता नहीं क्यों फ़ोन तो उससे इसके पापा से ले लेता था कि मेरे को अंकल जी फ़ोन करना, आपका फ़ोन दो, क्या पता उसी ने पोस्ट करा हो तो।
हम्म, हम्म,
नहीं इनको कहाँ टाइम मिलता है, इनको रात को एक बजे बारह बजे तो वो खाना खाते, टिफिन ले जाते, शाम शाम की चार बजे वो खाना खाते थे।
हम्म, हम्म,
सिलाई में उनको टाइम कहाँ मिलते थे, ग्राहकों का कपड़े देने पड़ते थे, टाइम बिल्कुल नहीं मिलता था।
हम्म,
रात को भी बारह बजे एक बजे खाना खाते थे, न कहाँ पोस्ट करने बैठे वो।
हम्म। पोस्ट की वजह से उनकी जान ले ली और उस पोस्ट में सिर्फ एक लड़की का शायद समर्थन किया होगा, ज़्यादा से ज़्यादा यही बात होगी, इससे लोगों की भावनाएं इतनी आहत हो गई।
तो वो कह रहे ऐसा क्या कर दिया जो इनको मार भी दिया। वो तो कह रहे पोस्ट करा है न, पोस्ट ही क्या पता इन्होंने करा, अभी ये नहीं वाला ने तो बताया ही नहीं किसने करा वो भी पता नहीं, नादिम ने करा हो तो क्या पता इनके मर, मराने के लिए, क्या पता।
हम्म, हम्म, हम्म,
जिस थाली में खाता उस थाली में उसने छेद करा।
हम्म,
जो उसके फादर मर गए उस उसकी टाइम पे इसके पापा ने मदद करी पैसों की, तो भी इसके पापा के तेरे पास हो तो देना, नहीं हो तो कोई बात नहीं मत देना, दस हज़ार की मदद करी।
हम्म, हम्म,
इतना भला सोचते थे जो इन, इनके इनके साथ ऐसा बुरा करा। थोड़ा बहुत उस नादिम को ऐसा सोचना चाहिए कि मैं इस भले आदमी के साथ बुरा कर रहा हूँ।
हम्म। ये ये बताइए, नादिम को तो अभी बाहर निकाल दिया है, आपको लगता है कि नादिम जो है इसमें शामिल है?
तो वही तो मैं तो यूँ कह रहा हूँ, घटना जड़ वही है खास तो वो चाहता कि अंकल जी भैया आप यहाँ से हट जाना, हमारा कोई मारने वाला आ रहा है आज के दिन, तो आप कहीं बाहर चले जाना। वो वो घटना ये बता देता तो आज इसके पापा हमारे बीच में होते।
आज चाहता तो मेरे पापा की टाइम उन्होंने मदद करी, थोड़ी बहुत वो भी मदद कर, कर देता तो बढ़िया रहता यूँ। मैं तो यूँ चाह रही हूँ इतनी सी मदद यूँ कर देता, अंकल जी इतनी बजे ये आ रहे आपको मारने के लिए, तो आप हट जाना यहाँ से, दुकान पे मत रहना। तो ये घटना आज ऐसी थोड़ी होती क्या ना। पुलिस वाले ने थोड़ी लापरवाही कर दी, आज सादे कपड़े में बिठा रहे होते तो आज हमारे बीच में होते वो, होते कि नहीं होते?
अरे सुरक्षा की जब मांग की,
क्या पता क्या एक वो के, के कहते मंडी वाले, वो के धान मंडी वाले, पुलिस वाले बिकने वाले। अब हमारे पास इतने पैसे नहीं है तो हम कहाँ से खरीदे, पैसे वाले के लिए वो है।
उस वक्त अगर राजस्थान पुलिस सुरक्षा दे देती,
ये दस पंद्रह दिन में तो इतने घाफुल हो गए कि मतलब कोई को ऐसी धमकी दे रहे तो भी चेहरा पूरा उनका उतर गया। अब दुकान नहीं जाए तो बच्चों का पेट कैसे भरे, थोड़ा बहुत तो उनका भी तो सोचा, कॉलेज कर रहे दोनों बच्चे, ख्वाब तो इतने बड़े थे इनके, कब मेरे बच्चे को कलेक्टर बनाऊंगा, डॉक्टर बनाऊंगा। डॉक्टर के लिए फीसें कितने होती है, सब सोचना पड़ता। तो इसके यस मैं नहीं कमाऊंगा तो बच्चे को कैसे पालेंगे, सब करना पड़ता नहीं।
एक झटके में जब पूरा परिवार बिखर जाता है, उसके बाद तो सब लोग आते हैं, मंत्री आते हैं, नेता आते हैं, मुख्यमंत्री आते हैं, लेकिन पहल
मेरे को तो ये देख के घटना बिल्कुल अजीब सी हो रही है, क्या हो रहा, क्या माहौल क्या हो रहा है, क्यों उस समय हमारे चाहिए, उस समय तो कोई कोई मदद नहीं करी हमारे समाज वाले नहीं, मतलब उस समय मदद नहीं करी। तो वो रिपोर्ट वो क्या कहता है, तुम्हारे समाज वाले कितने जने हैं तुम्हारे साथ, उनके तो पूरा परिवार आता है, मोहम्मडन के तो पूरा परिवार। उस समय हमारे तो कोई नहीं था इसके पापा के साथ, ये अकेला ये बच्चा दौड़ रहा था, इसके पापा को बंद कर दिया उस समय, बुलाया होगा वहाँ पे, तो ये दौड़ रहा था। हमारे समाज वाला तो कोई नहीं दौड़ रहे थे,
वो सब एकता में थे, इकट्ठे थे और Kainhaiyalal जी अकेले पड़ गए।
समाज वाले भी इतना इतना मतलब सोचा नहीं कि इनके साथ इतना बड़ा हो जाएगा, उनको इतना पता नहीं कि वाह नॉर्मल होगा, ठीक हो जाएगा यूं। ये ना मोहम्मडन के तो एक जना नहीं निकलेगा, घर के दस जने जाएंगे।
समाज में, हमारे समाज में एकता की बहुत कमी है।
हाँ वो तो है ही है, कोई नहीं जाता डर के मारे कि इनको ऐसा हो गया तो हमारे हमारे साथ ही कुछ गलत हो जाएगा, यूं करके कोई नहीं निकलता है।
बच्चों के लिए डर लगता है अभी आपको?
डर तो लगता ही है, अब रात को शाम को नहीं आए, लेट आए तो इनको कितने फ़ोन करती हूँ, टेंशन तो होता ही। इसके पापा के साथ ऐसा हुआ तो हमारे बच्चों के साथ, मैं मेरे साथ हो जाए तो कोई बात नहीं, पर इन दोनों के साथ मत होना, मैं तो यही सोच रही हूँ। मेरे को तो क्यों ये गए तो इनके साथ मैं भी ऐसा लगे मैं भी गई हूँ, ऐसा ही लगे।
धीरज रखिए। उसके बाद Udaipur में एक पूरी की पूरी यात्रा निकली उनके लिए, पूरा का पूरा लोगों ने समर्थन किया। आपको लगा कि लोग जाग गए?
जागे तो है ही है, पर मैं तो कह रहा आज मेरे साथ ऐसा हुआ और किसी के साथ मत होना, मैं भुगत रही हूँ जैसा कोई मत भुगतना, मैं तो ऐसे सोच रही हूँ।
अगर आपको लगता है उस वक्त सरकार ने या पुलिस ने थोड़ी सी तेज़ी दिखाई होती तो Kainhaiyalal जी जिंदा रहते, अगर सरकार पुलिस थोड़ी सी सख्त होती, ध्यान देती इसके ऊपर।
<coughs> वही तो कह रही हूँ मैं, थोड़े बहुत ही लापरवाही नहीं करते आज तो मेरे इसके पापा जिंदा होते। उन्होंने सरकार ने ध्यान नहीं लगाया, जब भी तो पुलिस वाले ने थोड़ी लापरवाही करी। आज चार जने पांच जने वहाँ दुकान के सामने बिठा देते या वर्दी में मत बिठाते, सादे कपड़े में बिठा देते तो ही चलता। तो आज इसके पापा के साथ ऐसा नहीं हो कहीं हाथ कट जाता तो कोई बात नहीं, मैं मैं घर पे खिलाते, हम कुछ भी करके घर भेजना पड़ता, कुछ भी करना पड़ता, पर ये घटना तो नहीं होती है। अब हमारे तीनों के अलावा घर में दिखता कौन है? शाम होते ही वो कहता मम्मी ये ये टाइम हो गया पापा के साथ, पापा इतने बजे घर पे आते थे, खाना हम चारों साथ में बैठ के खाना खाते थे। आज भी इसके मन में निकला ही नहीं, कभी इसका मन हो तो चार थाली ला के रखेगा मम्मी। पापा दे पापा सोचता पापा दे इन इन चार थाली किसके लिए लाया, ऐसा सोचते बच्चे। तो भी मैं इतना करती हूँ बेटा, अब क्या पापा नहीं तो भी पापा की आत्मा यही है, अपन के पास ही है। अभी इनके वो क्या कहते हैं, उनके वो फूल भी वो क्या कहते हरिद्वार नहीं लेके गए, क्योंकि उनको फांसी नहीं देंगे जब तक उनको शांति नहीं मिलेगी।
आप लोगों ने अभी पूरी क्रिया पूरी नहीं
नहीं करी अभी तक। ये क्या मम्मी अपन नहीं करेंगे जितने उनको फांसी नहीं देंगे जब तक पापा यहीं रहेंगे अपन के घर में।
Congress वाले Modi जी पे आरोप लगा रहे हैं कि वो Kainhaiyalal जी का इस्तेमाल जो है वो चुनाव के लिए कर रहे हैं। आप क्या कहना चाहती हैं?
क्या पता
क्योंकि उस वीडियो में Modi जी को भी मारने की धमकी मिली थी, आपने देखी हो?
Modi को, हाँ Modi को मिली। Modi क्यों हमारे जात का ही है तो तेली है वो भी तो Modi है जो तो तेली ही तो है। अब क्या पता हमारे वजह से उनको ऐसे धमकी क्या पता किसके वजह से मिली, वो हमको पता ही नहीं पड़ रहा है। ये वो चूरा नहीं बता रहे थे कब वीडियो में ऐसे ऐसे बता रहे, मेरे को तो ये वीडियो ही नहीं बताते बच्चे कि नहीं मम्मी आप नहीं देखोगे, नहीं मम्मी को नहीं दिखाएंगे आप, और आपको कुछ हो जाए तो हम क्या करेंगे, यूँ करके बताते ही नहीं।
मम्मी को उतना उस चीज़ का नॉलेज नहीं।
वो बाहर वाले कोई आते कि ऐसे बोल रहे थे ऐसे बोल रहे, वो मैंने कानों से सुना होगा सिर्फ।
अच्छा, मुझे एक बात बताइए, हम कितनी भी बातें कर लें कि कानून व्यवस्था बहुत अच्छी है, जिस परिवार पे बीती होती है वो परिवार बता सकता है। राजस्थान में क्या पुलिस का तंत्र, कानून का डर लोगों के भीतर है?
अब ये तो मेरे को कुछ समझ में नहीं आ रहा, क्या बोल रहे आप?
मतलब पुलिस से लोग डरते हैं, अपराधी डरते हैं कि घटनाओं को अंजाम ना दे, आपराधिक घटनाओं को।
अब डर रहे होते तो ये घटना होती नहीं, तो डर रहे नहीं तो भी मार्केट में, मेन मार्केट में ऐसे इसके पापा के साथ कितनी दो बजे या डेढ़ बजे के लगभग इसके पापा के साथ ये हादसा हो गया। आज डरते पुलिस के डर से तो वो भीम तक कहाँ पहुँचते? हाँ, भीम तक पहुँच गए वो। आज ये मतलब नहीं डरे जब भी ये बाहर निकल गए, लापरवाही की वजह से निकले ये। तो क्या पता उनको सपोर्ट मिला हो तो क्या पता, अपन थोड़ी देख रहे क्या। अब ये इसके पापा शाम को छः, रात को एक बजे आने वाला आदमी है, साढ़े से साढ़े सात घर पे एंट्री कर लेते थे। उनको डर था मेरे को कोई बीच में मार नहीं दे यूं करके, पर घर पे नहीं बताते थे क्यों आए यार जल्दी, ऐसे ही कुछ काम नहीं है यूं करके आ जाते। इतना मेन मार्केट में काम नहीं है, हमको नहीं बताते। वह आ गया, ऐसा मूड हो गया यूं करके, वह घर पे करूँगा, शॉप यहाँ पे भी लग रही थी, यहाँ पे करूँगा काम। तो हम यूँ सोच रहे कि वह घर पे करेंगे, वह यूँ कटिंग वगैरह घर पे ही करते थे, कारीगर को काम देते थे। तो हम तो वह यूँ सोच रहे कि वह यूँ यूँ आगे होंगे न, वह कहीं काम घर पे होगा यूँ कटिंग वगैरह जो।
सरकार से आपकी कोई डिमांड है?
हमारे तो सरकार से मैं तो यूँ कह रही हूँ, ये जल्द से जल्द उनको फांसी दो, फिर हमको भी थोड़ी शांति मिले। वो अभी तक बैठे हुए, इसके पापा की अर्थी यहाँ पे अभी वो क्या फूल वगैरह यहीं पे घर पे ही पड़े, इनको भी तो शांति नहीं मिलेगी कि मेरे पापा के कि ये सब घर में पड़े, हरिद्वार ले जाए तो ले जाए कैसे, लो इनको भेजूँ, उन कल का ही क्या पता वो मोमेडन कुछ कर दे तो मेरे को यूँ तो डर लगता ही है ना। मेन मार्केट में ऐसा कर दिया तो बच्चों के साथ क्या करे, क्या पता उनके क्या करना है, उनको तो घर के उनके मेंबर को ही नहीं छोड़ते तो अपन को क्या छोड़ेंगे।
बहुत शुक्रिया आप सभी का। किसी घर के अंदर अगर सीसीटीवी कैमरा लगवाना पड़ रहा है तो आप समझ सकते हैं कि वो परिवार कितने खौफ के साए में जी रहा है। सरकार को ये चाहिए कि इन मामलों के ऊपर राजनीति बंद करे और जल्द से जल्द अपराधियों को सज़ा दे। हमें भी ये चाहिए कि हम संगठित रहे ताकि ऐसे दुराचारियों से, ऐसे आतंकियों से अपनी और अपने समाज वालों की, अपने पड़ोसियों की रक्षा कर सकें।